अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Manahil tailor. आज की इस वीडियो में हम lawn Kurti के लिए बहुत ही प्यारा सा loops के साथ Neck Design बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम गले को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे टोटल चौड़ाई मैंने बुकरम की नाइन इंचेस ली है और टोटल लंबाई हमने यहाँ पे फिफ्टीन इंचेस ली है। उसके बाद हमने इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और गले की चौड़ाई के लिए निशान लगा लेना है। तो यहाँ पे गले की चौड़ाई मैं साढ़े तीन इंचेस लूँगी और गले की लंबाई यहाँ पे मैं सेवन इंचेस ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम दोनों निशानों को इस तरह से मिला देंगे और यहाँ पे आप जो भी गला बनाना चाहें बना सकते हैं। मैं यहाँ पे वी गला बना रही हूँ, लेकिन ऊपर से हल्की सी गोलाई देते हुए। तो अगर आप स्ट्रेट भी रखना चाहते हैं तो आप वी इस तरह से सिंपल स्ट्रेट भी रख सकते हैं। अब इस तरह से हमने वी को थोड़ा सा नीचे की तरफ कर दिया है, पर जहाँ तक सेवन इंचज़ पे निशान है वहीं तक हमारा गला आएगा Design बनने के बाद। अब जो बंद वाली साइड है वहाँ से हम तकरीबन पौने एक इंच की चौड़ाई पर इस तरह से पूरी लंबाई में यूँ निशान लगा लेंगे और ऊपर से नीचे तक जहाँ से गला एंड हो रहा है वहाँ से नीचे तक साढ़े आठ इंच की लंबाई पे निशान लगाएंगे। ये लंबाई अपने हिसाब से ज़्यादा रखना चाहें तो ज़्यादा भी रख सकते हैं। अब इन निशानों को हम इस तरह से मिला देंगे और एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग का निशान लगाते हुए इसको कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब कुछ इस तरह से हमने कपड़े के ऊपर गले को पेस्ट कर लेना है। पहले सेंटर वाला हिस्सा, उसके बाद ऊपर का गला, ताकि गला जो है वो हमारा जितना हमने कट किया है उतनी चौड़ाई पे हमारा पेस्ट हो। इस तरह से पेस्ट करने के बाद अब सेंटर वाले पीस को हम जो है वो निकाल लेंगे इस तरह से और साइड से थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद जी जो उसके कॉर्नर है वहाँ पर भी हम इस तरह से कट लगा लेंगे ताकि आराम से हम इसको फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई कर सकें। आप चाहें तो इससे पहले इसको अच्छे से आयरन करके भी इस तरह से कपड़े को बिठा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको आयरन करके अच्छे से यहाँ पे सिलाई कर लिया है। उसके बाद बैक साइड की तरफ जो बुकरम की किनारी है वहाँ पे हमने किसी और कलर के धागे के साथ यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिलाई लगा ली है और मैंने वाइट कलर का धागा यूज़ किया है जो कि फ्रंट वाली साइड पे इस तरह से नज़र आ रहा है। अब इसी के हिसाब से हम यहाँ पे loops को स्टिच करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम Dori बना लेंगे। तो ये मैंने पीस लिया है जिसको मैं इस तरह से टेढ़ाई में फोल्ड कर रही हूँ और उसकी हमने उरे पट्टियाँ कटिंग करके इसकी हमने Dori बना लेनी है। अब Dori बनाने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मैं सिखा चुकी हूँ पहले बहुत सी वीडियोस में। इसकी जगह आप चाहें तो रेडीमेड Dori भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इस तरह से रेडी कर ली है। उसके बाद आपने इसके दो दो इंच के पीसेस कट कर लेने हैं इस तरह से। उसके बाद अब हम यहाँ पे गले के आगे निशान लगा लेंगे। जितनी स्पेस के साथ आप लोग से स्टिच करना चाहते हैं कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक एक इंच के फासले के साथ इस तरह से निशान लगा रही हूँ और दोनों साइड पे हमारे जो निशान हैं वो सेम ही होंगे, ठीक है।
अब इन निशानों के ऊपर हम loops को रखते हुए सिलाई करते हुए जाएंगे इस तरह से। और ध्यान रखना है कि loops की जो साइज़ है वो बराबर हो, कम ज़्यादा ना हो। अब सेम इसी तरह से दूसरी साइड से भी हम इसको सिलाई कर लेंगे। अब एक्स्ट्रा Dori को हम यहाँ से कट कर लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे देखें इस तरह से हमने कटिंग कर लिया है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारे loops स्टिच हुए हैं। उसके बाद अब अपने शर्ट की फ्रंट वाली साइड लेनी है इस तरह से, और हमने इसको फोल्ड करके जब आयरन किया था तो उसके सेंटर पे क्रीज बन गई है, यानी निशान पड़ गए हैं। उन्हीं निशानों को हम टेलर चौक की मदद से डार्क कर लेंगे। उसके बाद गले को सेंटर से इस तरह से कट कर लेंगे ताकि सेंटर का आइडिया हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हम गले को इस तरह से उल्टा करके रखेंगे बिल्कुल सेंटर पे, और उसको पिन के साथ अच्छे से यहाँ पे सेट कर लेंगे। इस तरह से पिन लगाने के बाद अब इसके ऊपर हम सिलाई कर लेंगे। सिलाई जो हमने नीचे की तरफ लगाई है loops के ऊपर, उसी के ऊपर ऊपर हमने अपनी दूसरी सिलाई लगानी है इस तरह से। अब एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर लेंगे, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए, और जो उसके कॉर्नर है वहाँ पर भी इस तरह से कट लगा लेंगे ताकि पलटने के बाद इसमें फिनिशिंग है। और पूरे गले के ऊपर भी इस तरह से छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे। अब यहाँ पे हम इसको इस तरह से जब पलटेंगे तो loops जो है वो इस तरह से हमारे बाहर की तरफ आ जाएंगे। उसके बाद आपने इसको पहले अच्छे से आयरन कर लेना है इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा गला इस तरह से बन के रेडी हो गया है। उसके बाद अब हमने सेंटर पे स्टिच करने के लिए ये अलग से कपड़ा लिया है जिसके ऊपर हमने बुकरम पेस्ट किया हुआ है। बुकरम की चौड़ाई जो सेंटर की चौड़ाई है उससे हमने थोड़ी ज़्यादा रखी है क्योंकि साइड से ये सिलाई में जाएगा, तो तकरीबन हमने एक इंच ज़्यादा लिया है और लंबाई भी हमने इसे एक इंच ज़्यादा ली है। और जिसके ऊपर हमने कपड़े के ऊपर बुकरम को पेस्ट किया है उसकी चौड़ाई हमने ज़्यादा रखी है। और उसके नीचे एक अलग से कपड़ा रखा है जिसको हम इस तरह से ऊपर की साइड से सिलाई करके यूँ फोल्ड कर लेंगे ताकि ऊपर वाली साइड हमारी अच्छे से कवर हो जाए। उसके बाद आपने जहाँ तक बुकरम एंड हो रहा है वहाँ पर आपने इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद अब नीचे की साइड आपने इस तरह से कपड़े को रखना है और उसको पिन के साथ अच्छे से यहाँ पे सेट कर लेना है। लंबाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं जितनी आपने रखनी हो, यानी जितना आपने नीचे करके स्टिच करना हो अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैंने जितनी गले की लेंथ रखी थी उसी के हिसाब से मैंने पट्टी को सेट करते हुए पिन के साथ इसको सेट कर लेना है। अब इसके ऊपर हम सिलाई कर लेंगे और सिलाई जो है वो हम ऊपर से लगाना स्टार्ट करेंगे इस तरह से, और पिन्स को जो है वो साथ ही साथ निकालते हुए जाएंगे।
तो यहाँ पर जी देखिए हमने गले को रेडी कर लिया है। आप चाहें तो loops के अंदर पर्ल्स को भी स्टिच कर सकते हैं या आगे की तरफ आप कोई फैंसी बटन वगैरह यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। मेरे पास लेसेस में से कटे हुए ये कुछ फ्लावर्स के पीसेस हैं जिनको मैं यहाँ पे थोड़ी थोड़ी सी स्पेस के साथ स्टिच कर लूँगी। तो आज के लिए बस इतना ही। होप कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसके अलावा आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।